नमस्कार मैं मंदीप हूँ और मैं एक पत्रकार हूँ पेशे से और मैं कल सिंगु मोर्चे पर जो किसान मजदूर संगर्स कमेटी है उसके स्टेज़ पर था जब दंगाईयों ने स्टेज़ के उपर हमला किया और उस टाइम पर मैंने जो देखा वो मैं आपके आगे बताना जा रहा हूं असल में 50-60 लोगों का एक गृुप आता है जो तिरंगया लेकर आता है है और वह किसानों के उपर किसानों को पहले गालिया देने लग जाता है और कहता है कि उठकर यहां से भागो तुम्हें सब सबक सिखाते हैं और फिर पत्राव करने लग जाता है पत्राव कर और पुलिस वह 58 थे लेकिन पुलिस फ्लिस चार से पौनञार पुलिस वाले क्ल थे 2,000 तो उनको बैगिपप दे रहा था पुरा और चार प्पांच पूरे अरया में डिपलोई कर रखी दी फ्लिस ठी तो पिछे fazem measurement को बैगिए और वह आगे से पत्राव कर रहे हैं और लगातार चेलागा उन्होंने आतों में प पहिलाओं का टेंट है उसको जलाने की कोशिश करते हैं तो यह सब हो रहा था तो अभी जिन लोगों ने वह हमला किया है वह लोग उन लोगों की जो आइडेंटिटी है वह भी सामने आ गई है और साथ में दिल्ली पुलिस का रोल भी मैं आपको दिखांगा और साथ में जो म महां पर पत्रकार जिनको हम जानते जो अच्छे पत्रकार हैं वह भी उलट कर रहे हैं तो अभी बेसिकली जो यह हमला किया था उसमें जो फोटोएं आ रही हैं और जो मैंने रात बर देखा कि कौन लोग थे उन लोगों जो पहले आए आतोमित रंगे लेकर किसानों को गा आजपा का जिला कन्वीनर बताते हैं अपने आपको यह मनोज की वारी के साथ दिख रहे हैं यह जिनके उपर एरो लगा हुआ है ऐसे ही इनकी फेस्बुक प्रोफाइल है परदीव खत्री ठोलेदार जिला परबारीन उन खुद लिखा हुआ है यह प्रोफाइल भी मैं आ आपको दिखाना चामगा इस आदमी की इसकी फेस्बुक प्रोफाइल मैंने खोल रखी है फेस्बुक पे आप देखेंगे तो एक अंकित सर्मा नाम के इंसान ने कल गए हुए कि इसकी वीडियो भी पोस्ट कर रख्या है जो जी न्यूज को यह इंटर्व्यू दे रहा है यह इसकी आप प्रोफाइल चेक करेंगे तो इसकी प्रोफाइल पे खूब दिख जाएगा कि यह कौन सी परदीप खत्री ठोलेदार और यह बीजेपी का गंतन तरदिवस की बदाई दे रहा है तो यह जो बीजेपी के जो औरनेता है संदीप सहरावत उनके साथ हैं तो य यह बेसिकली बीजेपी का आदमी है परदीप खत्री ठोलेदार यह कल वहां पर किसानों के उपर पत्त्राव कर रहा था दूसरा नाम दूसरा है जो यह अमन डबास है और यह अमन डबास बावाना से है इनकी पतनी यह भी BJP में है अमिच्छा के साथ इसकी फोटो है इसकी मैं और फोटो भी दिखाँ महां जिसमें यह दंगाईयों के साथ खड़ा है और पत्राव कर रहा है किसानों के उपर इसकी पत्नी पारशद है बीजेपी से तो इसमें आप इसका ये देखिए ये जो फोटो है ये ये खड़ा और ये देखिए ये अमिद्चा के साथ ये दोनों कल लोगों ने निकाल के और ये मंडला देक्स है आपको मैं बताऊं है और जो ये अमंडवास है जिसके हम बात कर रहे हैं ये वी कल पत्राव करा था मैंने खुद अपनी आखों से इसको देखा है पत्राव करते हुए और ये जैसे चुकि मैं गाउं से जुड़ा हुआ हूं तो दिल्ली पुलिस 26 तारिक को जो यूद है वो जो रूट था सर मारेंगे बीजेपी वाले बवाना किसे निकलेंगे और उसमें इस अमंडवास ने तयारी कर रखी थी और दिल्ली पुलिस इनका साथ दे रही थी ऐसा मुझे बहुत सारे बवाना के लोगों ने भी बताया उनकी वीडियो में आपको जारी करूँआ जो बवाना के लोग करके बुरी तरीके से पीटा है और उस वीडियो में आप देखेंगे जो पत्राव करने वाले थे वह भी इन सर्दार को कूट रहे हैं यह यह वोलेंटियर था इसको खीच के इसके हाथ में तलवार थी जो ऐसे चो तलवार नहीं बेसिकली जो यह अमरितदारी सिक था तो करते हैं तो किर्पान के लगी तो किच के लेकर आ रहा है तो उसके आत में चोट लगती है और इसको खीच के दंगाईयों को फीट रहे है इस लड़के को और पुलिस वाले बहुत ज़्यादा इसके लठ बरसा रहे हैं वो वीडियो देख नहीं सकते आप तो पुलिस आप आपको दिखाऊंगा और देखे अब मीडिया ने कैसे रिपोर्ट किया असल में आप देखेंगे देखो यह पत्राव कर रहे हैं यह गुंडे आए और देखें यह जो पुलिस है यह मुखदर्सक बनके देख रही है बिल्कुल कोई वह नहीं को पत्राव करने दे एक बार भ इस लड़की फोटो बेक राउंड में फोटोशोड करके पुलिस को हटा दियाए और कुछ और вып लिखा दिरे तो बेसिकली और देखे क्या लिखा स्तानिय और किसान बढ़े पुलिस पर तलवार से हमला जबकि ऐसा कुछ नहीं हुआ है मैं बिल्कुल आखों से देख रहा था चलो ठीक है भई दैनिक जागरंड के अपनी पोल सी है रिपोर्ट करने की चीजों की पर यह हुआ अब मैं उस स सरदार जो थे उनको लेके आएंगे देखे बालों से खीच कर लेके आ रहे हैं और गालिया यह देखे बालों से पकड़ा हुआ है और इसको जिक्सी में ठूसने की पोसिस कर रही है और इसको आप स्थानी आएंगे देखना जो इसके उपर देखे और जो यह खबर इंडि बन के आए हैं सो कोल्ड जो बीजेपी के जो लोग है वो भी इसको मार रहे हैं और पुलिस हमको रोक नहीं रही है तो और इसको बिल्कुल आगे यह देखे दलवा लेकर के पुलिस के उपर आक्रमक हो जाता है और यह देखिए लोकल आपको दिख जाएंगे देखिए यह देखिए यह लोकल इसको मार रहे हैं पुरा यह बालों से पकड़ रखा है बालों इसको खुदी और यह इस इस लड़के को बुरी तरीके से गसीटती है और जो पुलिस इस बीच आसुगैस के गोले छोड़ती है और लाठी चार्ज करती है बैंकर किसानों के उपर मतलब मैं आखों से देख रहा हूं कि पुलिस धंगाईयों को कुछ नहीं कह रही है लेकिन किसानों के उपर लाठी चार्ज कर रही है उनके आसुगैस सोड रही है और जो यह विजेपी के जो लोग हैं यह गालियां दे रहे हैं किसानों को और तिरंगे से भी महिलाओं के दे रहे हैं कि महिलाओं के टेंट को इन्होंने जलाने की कोशिस की है जो बीजेपी के लोग है अब मेरा मेरा सिर्फ इतना है कि मीडिया कया रिपोर्ट कर रहा है अभी तो खैरसांती है वहां पर किसान जूट गए है बहुत सारे और अर्याना पंजाब से सपोर्ट आई ह बहुत ज्यादा लेकिन ये सवाल बनते हैं पुलिस की भूमिका के उपर और अभी तक पुलिस ने उस लड़के का बताया नहीं है कि लड़का कहां पर है इसकी मैंने प्रोफाइल फोटो भी लगाई है और मैं आज 24 गंटे तक हम बाट देखेंगे की रिपोर्टर दोस्त की साथी कि क्या करें उसके बाद अगर पुलिस नहीं बताती है कि यह कहां पर है और इसको पेश नहीं करती है तो फिर हम एबियस को और पस मूग करेंगे और सुप्रीम कोल्ट में जाएंगे पत्रकार लोग कठा होके जाएंगे क्योंकि हमने अपने आखों से देखा है पत् पत्रकार सातियों से बात हुई है कुछ वकीलों से बात हुई है अगर 24 गंटे में अब थोड़ी देर में तीन बजे 24 गंटे हो जाएंगे तीन बजे तक अगर दिल्ली पुलिस प्रेस कोंफेंस करके इस सरदार जी का हाल नहीं बताती है तो फिर में MBS को और पसमूग करे हैं तो डेसिकली आप आपको यह समझना है कि मतलब यह दिखाए रही है बीजेपी कि स्थानिये लोग अमला कर रहे हैं जबकि ऐसानिये बीजेपी के खुद लोग अमला कर रहे हैं और अगर उस दिन दिल्ली पुलिस के बताएवे रूट पे यह चले जाते बवाना की तर और वह असल में बवाना के लोगों ने जो किसान दोलित किसान है उनको भी बताया कि बाई दिल्ली पुलिस के बताएवे रूट पे मताना वहां पर पेट्रोल बंब लेके चत्तों पे बीजेपी के लोग खड़े हैं तो आप समझे आप इसलिए रिंग रोड की किसान बार का चोटा है कईयों के आज टूटे हैं कईयों के कुछ हुआ है तो लग बगलबग 15 गंभी रूप से गायल हैं पचास के चोटी मोटी इंजरी हैं जो मैं अभी तक गिन पाया हूं किसानों के तो और मैं किसी जो मेरा लाइफ देख रहे हैं ऐसे कोई हुमन राइट के उप निकर पारें डकुमेंटेशन को वकील साथी ऊत्की ही ऊपिर ह menor काी रेट का साथी कर सकता हैजरी और झेली में हैं और दीकमेंटेशन करें बस आपका काम क्या है किसानों को बात चोट लगी ए उनकी फोटूस हम सबादो के खिलाफ मोग करते हैं और साथ में जो सथी बुर कर दिया था तो इसको इसकी भी हमको जरूरत है इसके लिए भी हैवियस कोर्बस मुग करने की जरूरत है जिससे हम पूछें दिलिपुलिस से कि यह कहा है मेरे इसाथ से 3 बज़े तक टाइम देना चीए 24 गंटे 3 बज़े तक हो जाएंगे दिलिपुलिस क्या क्या बताती है क और अभी मैं अलिपूर से भी कॉंटेक्ट करने कोशिश करा हूं मेरे फोन उठा नहीं रहे मैं दुबारा उनसे फोन करूगा और उनका वर्जन भी लूँगा और साथ में यह भी पूछूँगा कि वो लड़का कहा है आसल में हमें अपनी रिपोर्ट में लिखना है गई हो के साथ आप उनको बैक अप दे रहे थे वह पत्थर चला रहे हैं और अगर किसानों के उपर उनको बैक अप देने के लिए पुलिस आसुगैस चोड़ रही है ताकि किसानों की आँखों में जलन ले लग जाए और यह पत्थर उनके उपर आराम से ठैक सके इसी हुआ आप मैं को सिस कर बहुत सारी चीजें हम अभी लिखित में नहीं पेस कर पारें से लिए मैंने चोटा सा वीडियो बनाया जो रिपोता जो मैं लिख रहा हूं इस पूरे इंसिडेंट के उपर तो आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप आगे से आगे इसक सामने आनी चाहिए और साथ में जिन दंगाईयों ने हमला किया किसानों के पर वो भी सामने आना चाहिए